नमस्कार हिंदुस्तान, मैं आपके साथ आरजे Poonam Sharma और आप सुन रहे हैं Radio Hindusthan. जी हाँ, जैसा कि आज आप लोग जानते हैं, सभी को पता है, पूरे विश्व में पूरी दुनिया की नज़र रूस और यूक्रेन पर उसकी एक एक गतिविधि पर है। उसकी सीमा पर क्या हो रहा है, वहाँ के फंसे हुए नागरिक जो कि मूल निवासी हैं, दूसरे देश से आए हुए नागरिक, चाहे वो विद्यार्थी हों, वो नौकरी के लिए गए हों, व्यवसाय के लिए गए हों, दूसरे देश के नागरिक हों, उनके लिए क्या सहायता, क्या सुरक्षा प्रदान की जा रही है, एक एक बात की जानकारी हर नागरिक, हर कोना, विश्व का, देश का हर कोना जानना चाहता है। वहीं कहीं ना कहीं हमारे देश भारत के लिए बड़े गर्व की बात है। हमारे लिए ये एक ऐसा क्षण है जहां हमें अपने ऊपर भारतीय होने का गर्व महसूस होता है। जी हाँ, एक ऐसी छोटी सी खबर जो मैं आपको सुनाने जा रही हूँ। ये खबर तो कुछ ही लाइनों की है, लेकिन इसका मतलब बहुत बड़ा है। हमारे लिए गर्व की बात है। आज हमारा कद कितना बढ़ चुका है, हमारे राष्ट्रीय ध्वज का कद कितना बढ़ गया है। यूक्रेन और रशिया के बीच जो भी हो रहा है, उसके बीच रशिया जो एक शक्तिशाली, एक महाशक्तिशाली देश रहा है, उसने अपने स्पेस शटल में खड़े हुए एक रॉकेट पर, जो कि अन्य देशों के भी ध्वज वहां पर लगे हुए थे, उस रॉकेट पर अलग अलग देशों के भी ध्वज वहां पर लगे हुए थे, उसने उन सबको हटा दिया, साफ वहां से साफ कर दिया है। अगर उस पर रह गया है तो मात्र हमारा तिरंगा। उसने सिर्फ हमारे तिरंगे को छोड़कर बाकी सभी देशों के ध्वज वहां से हटा दिए गए हैं। तो ये उदाहरण है हमारी और रशिया जैसे बड़े देशों की या अमेरिका जैसे बड़े देशों के लिए कि आज हमारा कद, हमारे तिरंगे का कद कितना बढ़ चुका है। बड़ी बड़ी शक्तियां, महाशक्तियां अपने आप को बताने वाली आज सिर्फ एक निर्णय, एक हाँ या ना के जवाब के लिए भारत की ओर देखती है। वहीं कहीं ना कहीं ये भी सोशल मीडिया पर खूब प्रकाशित हुआ, सब आप लोगों ने सबने देखा कि वहां की वीडियोस देखी कि वहां के बच्चे, वहां जो फंसे हुए बच्चे विद्यार्थी थे, वो किस तरह से आज हमारे तिरंगे की आड़ में खुद को सुरक्षित महसूस कर रहे हैं। हालांकि हमारे पड़ोसी मुल्क से हमारे रिश्ते कैसे भी रहे हों, लेकिन कहते हैं ना कि माँ का आंचल सबके लिए बराबर होता है, वो चाहे पड़ोसी मुल्क हो, चाहे हमारे देश के नागरिक हो, किसी भी देश के नागरिक हो, माँ का आंचल कभी किसी के साथ अभी भेदभाव नहीं करता है। ये है हमारी सभ्यता, ये है हमारे संस्कार, ये है हमारे भारत का कद, ये है हमारे तिरंगे का कद, ये है आज हमारी महाशक्ति, हमारे प्रधानमंत्री, हमारे राजनीतिक ऐसे ठोस कदम जिनकी वजह से आज हमारा कद, आज हमारा भारतीय, हमारा भारतीय कद, हमारे मूल, हमारे मूल, हमारे मूल्यांकन इतने आज बढ़ चुके हैं। अगर ऐसी और कोई खबर होती है इस तरह की और सूचना के साथ मैं आपके साथ दोबारा हाजिर होंगी। मैं आरजे Poonam Sharma, आप सुनते रहिए Radio Hindusthan.